हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं आप सबका इस यूट्यूब चैनल Stark Study point पर। दोस्तों इस वीडियो में लेकर आए आप सभी के लिए क्लास टेंथ वालों के लिए यहाँ पे top most VV objective type question जो 2022 के बोर्ड परीक्षा में यहाँ से काफ़ी सारे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अगर आप भी क्लास टेंथ के छात्र हैं तो इस चैनल पर जरूर लास्ट तक बने रहेगा। इस वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी तरह से हम लोग जैसे ही नया वीडियो कराऊंगा तो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। ठीक है, चलिए यहाँ पर हम लोग जानते हैं प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर के सारे क्वेश्चन यहाँ पे जो भी इंपॉर्टेंट यहाँ पे मिलते हैं आप सभी के लिए। ठीक है, वो सारे क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। अगर आप भी टेंथ के छात्र हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करके शेयर भी जरूर कर देना। और सभी सब्जेक्ट का अगर स्टडी मटेरियल प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारी इस वेबसाइट की मदद से कर सकते हैं, Stark Study dot com Google पर लिखिए या फिर लिंक आपको सीधे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप लोग जाके काफ़ी सारे क्वेश्चन का यहाँ पे प्रैक्टिस सेट कर सकते हो। यहाँ पे मैं फिर से बता रहा हूँ कि top most VVI type question है। इसी तरीके के काफ़ी सारे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आप लोगों के बोर्ड परीक्षा में यहाँ से पूछे जा सकते हैं। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग यहाँ पे। पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा यहाँ पे परिमेय संख्या, काफ़ी शानदार प्रश्न है भाई कि निम्नलिखित में से कौन सा परिमेय संख्या है, है ना। देखो पाई एक अपरिमेय संख्या बिल्कुल, रूट सेवन जो पूर्ण वर्ग नहीं है ये भी अपरिमेय संख्या है, और ये three root three by root under two है, ये भी आपका अपरिमेय संख्या है ना। ये सारे क्या है आपका अपरिमेय संख्या है। लेकिन ये जो है आपका देखो ना रूट अंडर सोलह बाई पच्चीस को उसको हम लिख सकते हैं रूट अंडर सोलह का चार और रूट अंडर पच्चीस का पाँच, ये चार बटा पाँच कौन सा संख्या हो जाएगा, ये आपका परिमेय संख्या का उदाहरण हो जाता है। क्या है, परिमेय संख्या। तो option number C is the right. काफ़ी शानदार प्रश्न था, वीवीआई क्वेश्चन था ये, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग यहाँ पे। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे है कि रूट अंडर पाँच एक कौन सी संख्या, भाई रूट अंडर पाँच आप लोगों को पता ही होगा, काफ़ी सारे छात्र ये भी पूछा जाता है कि रूट अंडर पाँच एक अपरिमेय संख्या सिद्ध करें तो ये कौन सी संख्या हो जाएगा, एक अपरिमेय संख्या। क्यों? क्योंकि ये रूट अंडर पाँच जो एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। ठीक है, चलिए थर्ड नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि यदि ए और बी दो अभाज्य संख्या हैं तो root under A plus root under B जो होगी वो हमेशा कौन सी संख्या होगी। तो सबसे पहले तो ये जान लो भाई कि ए जो जितने भी अभाज्य संख्या है वो कौन सी संख्या होती है, वो सारे क्या होती है, अपरिमेय संख्याएं होती है ना। जैसे देखो यहाँ पे दो हो गया, तीन हो गया, पाँच हो गया, सात हो गया, ग्यारह हो गया, तेरह हो गया, सत्रह हो गया, उन्नीस हो गया, ये तेईस हो गया, ये सारे कौन सी संख्या भाई, अपरिमेय संख्या है ना। अपरिमेय संख्या जिसमें अगर रूट अंडर लगा देंगे तो है ना, तो ये कौन सी संख्या हो जाएगा, root under A plus root under B, ये अपरिमेय संख्या हो जाएगी। आप लोगों को पता ही होगा कि जब दो संख्याओं को जो जब दो दो भिन्न हम लोग कोई भी संख्या जैसे अपरिमेय रहता है उसका योग भी अपरिमेय संख्या के बराबर ही होता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी इज द राइट. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चार नंबर। कहा गया है कि दो संख्याओं एक सौ और एक सौ नब्बे के मौसों और लसों का गुणनफल, बहुत ही सिंपल है भाई, दोनों संख्याओं का गुना कर दो है ना, लस और नौसा लस और मौसा निकाल के। तो सबसे पहले यहाँ पे लसा निकालना है और मौसा निकालना है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा, है ना, उन्नीस हज़ार है ना, उन्नीस हज़ार हो जाएगा। तो चार का ऑप्शन नंबर डी, इसका दोनों का सबसे पहले तो एलसीएम निकाल लेना और जो एचसीएफ आएगा उस एचसीएफ तो यहाँ पे दस आएगा और एलसीएम उन्नीस सौ आएगा, है ना, इसको मल्टीप्लाई कर दो तो उन्नीस हज़ार। नेक्स्ट क्वेश्चन, वृत्ताकार पथ पर तीन धावक एक ही स्थान से दौड़ना प्रारंभ करते हैं तो एक चक्कर लगाने में क्रमशः एक घंटे, तीन घंटे तथा पाँच घंटे समय लगता है। तीनों को प्रस्थान बिंदु पर पुनः मिलने में लगा समय होगा। बहुत ही शानदार प्रश्न है भाई। जब भी इस तरह के प्रश्न पूछा जाता है और अलग अलग बिंदु से मतलब अलग अलग स्थान से वो अगर दौड़ना प्रारंभ या फिर चलना प्रारंभ करते हैं और पूछा जाए कि तीनों को पुनः मिलने में लगा समय, तो आप आंख बंद करो और इसका क्या करो, एलसीएम निकाल दो, है ना। तो एक तीन पाँच का एलसीएम कितना होगा, पंद्रह। तो पंद्रह घंटे के बाद जो है वो तीनों जो एक ही बिंदु पर यहाँ पे मि, मि, मतलब मिलेगा आपस में आके है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यहाँ पे पंद्रह घंटा, है ना। उम्मीद है इस क्वेश्चन को आप आसानी से कर पाओगे जब भी एग्जाम में पूछा जाए। डायरेक्ट आप लोग क्या करना ना, इसका एलसीएम निकाल के आंसर दे देना, ठीक है। छः नंबर है भाई कि बहुपद four x square minus four x plus एक के मूलों का गुणनफल कितना होगा। काफ़ी शानदार ये भी प्रश्न है। मूलों का गुणनफल तो सबसे पहले तो हम लोग निकालते हैं भाई इसमें मूलों का योगफल और मूलों का गुणनफल, तो है ना। तो मूलों का योगफल होता है alpha plus beta minus b upon a होता है ना, और अल्फा इंटू बीटा मतलब मूलों का जो गुणनफल होता है वो सी अपॉन ए। तो यहाँ पे हम लोग तुलना किससे करेंगे, तो भाई तो a x square plus b x plus c से तुलना करेंगे। तो यहाँ पे ए का मान कितना है, ए बराबर चार है, बी का मान यहाँ पे माइनस चार है और सी का मान क्या है, एक है ना। तो हमको कहा क्या है मूलों का गुणनफल मतलब अल्फा इंटू बीटा, तो मूलों का गुणनफल जो होगा ये एक मतलब सी अपॉन ए, तो एक बट्टा चार, तो option number D sorry C एक बट्टा चार यहाँ पे राइट हो जाएगा, ठीक है। काफ़ी सिंपल प्रश्न था, काफ़ी सारे छात्र यहाँ से बना पाएंगे इस प्रश्न को जब भी आने वाले परीक्षाओं में इस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे तो, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, सात नंबर। कहा गया है कि यदि द्विघात बहुपद क्यू एक्स बराबर x square minus x plus चार के शून्यक अल्फा और बीटा हो तब अल्फा प्लस बीटा का जो मान होगा वो क्या होगा। बहुत ही शानदार प्रश्न है भाई। यदि द्विघात बहुपद क्यू एक्स के शून्यक अल्फा और बीटा है तो अल्फा प्लस बीटा, तो अल्फा प्लस बीटा अभी जस्ट मैंने बताया है कि माइनस बी अपॉन ए होता है, तो माइनस बी के जगह पे क्या है बताओ, माइनस वन है ना, तो यहाँ पे वन हो जाएगा और ए के जगह पे एक, तो ये वन अपॉन ए है ना। देखो यहाँ पे कन्फ्यूजन हो जाता है बहुत सारे छात्र कि वन होगा कि माइनस वन होगा। देख लो भाई, यहाँ पे हम लोग तुलना करते हैं a x square plus b x plus c से, ठीक है। अब यहाँ पे माइनस बी पहले से दिया गया है, बी के जगह पर माइनस वन है तो माइनस, और बी के जगह पर माइनस वन है तो माइनस माइनस प्लस वन हो जाता है, न कि माइनस वन, इसलिए कन्फ्यूजन मत होना है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट हो जाएगा। बहुत सारे छात्र जब क्लास टेंथ में रहते तो मुझे पता है, मैंने भी कई बार जो है इसको गलती भी किया हूँ मैं, है ना। आप लोग समझ लेना कि जब भी आपको माइनस बी अपॉन ए होता है ना, तो माइनस बी को हम लोग अगर माइनस में रहेगा तो प्लस लेंगे, ठीक है, अगर प्लस में रहेगा तो माइनस ही लेंगे। अगर माइनस बी यहाँ पे दिया गया है इस वाले फॉर्मेट में तो प्लस में लेंगे इसका मान, ठीक है।
अल्फा प्लस बीटा मतलब मूलों का योगफल वाले में। उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे, एक दो बार प्रैक्टिस करोगे समझ में आ जाएगी। चलिए आठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। यदि पी एक्स बराबर x square minus three x minus चार तो पी एक्स का एक शून्यक होगा। बहुत ही शानदार प्रश्न भाई। शून्यक का मतलब ये होता है कि इसमें हम लोग जो जीरो दो तीन चार जो ऑप्शन है, इस ऑप्शन में से कौन सा ऐसा मान दे कि इस इक्वेशन का मान जीरो आ जाए, है ना, मतलब इस बहुपद का मान जीरो आ जाए। तो पी एक्स बराबर है x square minus three x minus चार, इसी में हम लोग कौन सा मान देंगे कि ये जीरो के बराबर आ जाएगा, था ना। तो आप आसानी से निकाल सकते हो या तो गुणनखंड विधि से या फिर ऑप्शन विधि से। तो ये जो बेनिफिट रहता है आपको ऑप्शन विधि से ही रहता है, या फिर आप निकाल सकते हो गुणनखंड विधि से, है ना। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो है चार जो है यहाँ पे रखोगे, जैसे ये चार का चार का स्क्वायर करोगे तो सोलह माइनस तीन गुने चार तो बारह हो जाएगा, माइनस चार, है ना। तो बारह चार सोलह, तो सोलह कट के जीरो आ जाएगा। तो देखो जीरो आया ना, तो इसका मतलब डी जो है ये राइट हो जाएगा। जीरो दो तीन रखने पर इसका मान जीरो नहीं आएगा, तो option number D is the right. Next question देखते हैं हम लोग। कहा गया कि यदि युगपत समीकरण निकाय का कोई हल नहीं हो तो वह समीकरण निकाय कहलाता है। जिसका कोई हल नहीं होता है इसको पता ही होगा कि आप लोग को उसको समांतर रेखाएं बोलते हैं, मतलब समांतर रेखाएं होती है ना। ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू होनी चाहिए कोई हल नहीं होने के लिए, ठीक है। मतलब ये समांतर रेखाएं हैं, समांतर रेखाएं, ठीक है। तो इसको हम लोग अविरोधी आश्रित या फिर आश्रित तो भाई हम लोग देखो जिसका अनंत हल होता है उसको हम लोग आश्रित समीकरण बोलते हैं। इसको हम लोग बोलते हैं विरोधी समीकरण। क्या बोलते हैं? विरोधी समीकरण। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। पी के किस मान के लिए समीकरण युग्म का कोई हल नहीं है? तो कोई हल नहीं होने के लिए भाई ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू हमको करना है डायरेक्ट। तो ए वन के जगह पे पाँच है, ए टू के जगह पे यहाँ पे एक है, बी वन के जगह पे पी है, सी वन बी टू के जगह पे दो है, है ना। तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दो तो पी बराबर यहाँ पे दस। इसका मतलब जो पी का वैल्यू होगा वो दस जो यहाँ पे होनी चाहिए कोई हल नहीं होने के लिए, ठीक है। चलिए तो दस का ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, है ना, दस। चलिए ग्यारह देखते हैं यहाँ पे हम लोग। कहा गया है कि द्विघात समीकरण x square minus five x plus eight बराबर जीरो के मूलों की प्रकृति होगी, है ना। तो मूलों की प्रकृति निकालने के लिए सबसे पहले तो डिस्क्रिमिनेंट विवेचक निकालना पड़ेगा। डी का वैल्यू हम लोग को यहाँ पे b square minus four a c निकालना है, है ना। देखते हैं कि क्या मान आता है। अगर जीरो से जीरो के बराबर आ जाएगा तो वास्तविक और समान होगा, अगर जीरो से बड़ा हो जाएगा मतलब डी बराबर अगर जीरो आएगा तो वास्तविक और समान, डी का वैल्यू जीरो से बड़ा आ जाएगा तो वास्तविक और असमान, अगर डी का वैल्यू लेस देन जीरो आएगा तो अवास्तविक मतलब वास्तविक नहीं। तो चलिए देख लेते हैं हम लोग। यहाँ बी का स्क्वायर तो पच्चीस डायरेक्ट लिख देता हूँ, माइनस चार ए सी तो चार गुने ए गुने आठ, इसका मतलब पच्चीस माइनस चौबीस, इसका मतलब एक जीरो से बड़ा आया तो वास्तविक और असमान। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी राइट हो जाएगा, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग बारह नंबर। कहा गया है कि द्विघात समीकरण two x square minus five x minus three बराबर जीरो, ये सारे प्रश्न जो है प्रीवियस ईयर्स में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। अगर आप लोग बना पा रहे हो तो आप लोग बहुत ही अच्छे तरीके से स्कोर करने वाले हो एग्जाम्स में, और इससे भी इजी इजी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो घबराना नहीं है, इस तरह का प्रश्न अगर बनाना आता है तो मतलब या बन जाता है देखने से ही, ठीक है। बहुत ही सिंपल सिंपल प्रश्न रहते हैं बोर्ड परीक्षा में। तो द्विघात समीकरण two x square minus five x minus three बराबर जीरो का एक मूल होगा, है। तो मूल निकालने के लिए पता है गुणनखंड विधि से हम लोग निकाल लेते हैं। तो क्रॉस मल्टीप्लाई इसको हम लोग कर देंगे तो ये माइनस सिक्स स्क्वायर तो टू, इसको टू एक्स स्क्वायर लिखते हैं, ठीक है। उसके बाद माइनस फाइव एक्स और ये माइनस थ्री बराबर जीरो, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा। और माइनस फाइव एक्स को दो टर्म में लिखना है ना, ताकि माइनस सिक्स स्क्वायर भी आ जाए यहाँ पे, है ना। चलिए लिखते हैं हम लोग यहाँ पे, या फिर एक मूल होने के लिए मैं ऑप्शन विधि से ही बना बता देता हूँ, या तो एक दो तीन चार जो ऑप्शन दिया गया इसमें से कोई मान रखोगे एक्स के जगह पर, अगर वो जीरो के बराबर आ रहा है तो वही आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है। या नहीं तो आप लोग इसका गुणनखंड विधि से भी निकाल सकते हो। तो यहाँ पे माइनस सिक्स स्क्वायर हमको लाना है तो टू एक्स स्क्वायर करेंगे, फिर minus six x plus x, तो ये माइनस थ्री बराबर जीरो कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे टू एक्स कॉमन लेंगे तो यहाँ पे एक्स माइनस थ्री आ जाएगा, फिर प्लस वन कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो, तो टू एक्स प्लस वन आएगा, इधर आएगा एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो, ठीक है। फिर एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो तो एक्स का मान तीन आएगा और एक मान आएगा एक्स का माइनस वन बाई टू, तो minus one by two common option में नहीं तो एक्स बराबर थ्री आंसर राइट हो जाएगा। काफ़ी सिंपल था, जब इस तरह के प्रश्न आप बना पाते हो तो बहुत ही अच्छी तरीके से आप बना पाओगे जब भी एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग तेरह नंबर। ए पी दो सात बारह डैश डैश का दसवां पद होगा, मतलब समांतर श्रेणी में है, ए का मान दो है भाई, डी का वैल्यू सात में से दो गया पाँच है, ठीक है। और यहाँ पे दसवां पद मतलब एन का वैल्यू दस दिया गया है, तो हम लोग जानते हैं टी एन बराबर A plus N minus one into D होता है। तो ए का मान दो प्लस एन माइनस वन तो दस माइनस एक नौ गुने पाँच, तो दो प्लस फोर्टी फाइव बराबर forty seven is the right answer. तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हो जाएगा फोर्टी सेवन। काफ़ी शानदार प्रश्न था भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग कि प्रथम एक हज़ार धन पूर्णांकों का योग, बहुत ही शानदार है भाई। इसका जो सूत्र होता है ना, डायरेक्ट मैं बताता हूँ, एन प्रथम धन एक हज़ार, इसका मतलब प्राकृतिक संख्याओं का योग N into N plus one by two होता है। तो एन के बराबर यहाँ पे एक हज़ार है, तो एक हज़ार गुने एक हज़ार एक जब जोड़ोगे तो है ना, जब जोड़ोगे तो कितना आएगा, एक हज़ार एक, बट्टा में यहाँ पे दो, इसको कटा दो भाई तो ये पाँच सौ हो जाएगा। अब मल्टीप्लाई कर दो तो ये पाँच सौ फिर पाँच सौ, ठीक है। तो option number A is the right यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं पंद्रह नंबर। कहा गया है कि यदि ए पी का सार्व अंतर पाँच है तो टी अठारह टी पंद्रह का मान, बहुत ही सिंपल है, है ना। टी अठारह का मान हम लोग को पता है कि ए प्लस सत्रह डी होगा और ये ए प्लस बारह डी होगा, पता है ना ये चीज़। टी अठारह का मान क्यों उसी वाले फार्मूला पे आया है, A plus N minus one N two D वाले फार्मूला पे। टी अठारह एन का मान यहाँ पे अठारह देंगे तो ए प्लस सत्रह डी, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, तो यहाँ पे ए प्लस सत्रह डी, फिर माइनस है तो ए प्लस बारह डी। अब करेंगे क्या हम लोग, इसको कैलकुलेशन कर देंगे तो ए प्लस सत्रह डी आ जाएगा, फिर माइनस यहाँ पे करेंगे तो माइनस ए आप माइनस बारह डी, तो माइनस से माइनस गया, प्लस माइनस प्लस गया, तो ये सत्रह में से पाँच गया तो पाँच डी, सॉरी सत्रह में से बारह गया तो पाँच डी, और डी का मान पाँच है तो ये पाँच गुने पाँच बराबर कितना, ट्वेंटी फाइव। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी इज़ द राइट. बहुत ही शानदार प्रश्न था और बहुत सारे छात्र इसमें फंसते हैं, ठीक है, इसलिए रूल याद रखो। चलिए सोलह नंबर देखते हैं कि यदि त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज डी ई एफ है और बी सी जो अनुपात है ई एफ सात बटा नौ और एरिया ए बी सी अनुपात एरिया डी ई एफ। बहुत ही शानदार प्रश्न भाई। जब भी इस तरह के प्रश्न पूछा जाए और बोला जाए कि ए बी सी दूसरे समरूप त्रिभुज डी ई एफ के बराबर है और उसका भुजा का अनुपात आपको सात अनुपात दिया है तो एरिया का अनुपात क्या होगा, है ना। एरिया का त्रिभुज ए बी सी बट्टा में त्रिभुज डी ई एफ। कुछ नहीं करना है, इसका स्क्वायर कर देना है ना, तो सात का स्क्वायर उनचास, नौ का स्क्वायर इक्यासी, यही आंसर हो जाएगा उनचास अनुपात इक्यासी। अब इसका उल्टा, जब आपको एरिया दिया गया हो, है ना, और आपको भुजा पूछा पूछ दिया जाए तो बस क्या करना है ना, रूट अंडर में डाल देना है, तो यही भुजा का स्क्वायर निकल जाएगा, मतलब भुजा का अनुपात निकल जाएगा। तो option number C is the right. बहुत ही सिंपल और शानदार प्रश्न था, जब ये थ्योरम है एक तरह का, है ना। चलिए सत्रह नंबर देखते हैं कि चित्र में डी ई समानांतर बी सी तो ए ई की माप क्या होगी। तो ए ई इसका माप हमको निकालना है और डी ई समानांतर बी सी है, है ना। ये भुजा इसके बराबर है, है ना, क्या है ये भुजा इसके बराबर है, हम लोग ऐसे कर लेते हैं, क्या है छः और ये चार है ना, छः बट्टा चार पूरा है ये, तो ये हो जाएगा एक्स प्लस थ्री बट्टा एक्स। क्या करो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दो, सिक्स एक्स बराबर फोर एक्स प्लस बारह, इधर लेके आओगे इसको तो ये टू एक्स बराबर बारह, तो एक्स का मान सिक्स सेंटीमीटर ये आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सत्रह का सी राइट हो जाएगा। देखो ना करना क्या है ना इसमें, मैं बताता हूँ फिर से एक बार। ये बड़ा भुजा ये छोटा भुजा के अनुपात के बराबर हम लेंगे और ये बड़ा भुजा इस छोटे भुजा के अनुपात के को इक्वल करेंगे, तब एक्स का वैल्यू यहाँ पे निकल जाएगा। बहुत सारे छात्र करेंगे क्या, मुझे पता है, यहाँ पे करेंगे छः बटा चार बराबर तीन बटा एक्स, कभी नहीं इसका मान आएगा, ठीक है, कभी नहीं आएगा।
चलिए तो यहाँ पे हम लोगों ने दोस्तों टोटल सेवनटीन क्वेश्चंस किए हैं। उम्मीद करते हैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोग को काफ़ी सारी जानकारी मिला होगा और इसी तरीके के हम लोग क्लास टेंथ वालों के लिए काफ़ी सारे सब्जेक्ट की तैयारी कर रहे हैं ना, सब सब्जेक्ट का आप लोग को यहाँ पे देखने को मिलेंगे ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय सभी को, और मैथ में काफ़ी अच्छे मार्क्स आप लोग पास होंगे, मुझे ये उम्मीद है। इस वीडियो को लाइक करके जरूर शेयर कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि इसी तरह से हम लोग जैसे ही नया वीडियो करूँगा नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। चलिए बाय बाय सभी को। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जाके जरूर प्रैक्टिस सेट करो, ठीक है।